विष्णु प्रसाद अंग्रेजों के टाइम में रेल इंजन के ड्राइवर थे। उस समय ट्रेन में अंग्रेजों के अफसर ही चलते थे और उन्हें हमेशा क्रांतिकारियों का डर सताता रहता था। विष्णु प्रसाद कृष्ण कन्हैया के परम भक्त थे। हर समय उनका ही नाम जपा करते थे। भगवान नाम जप के सिवाय उन्हें कुछ भी सुझाई नहीं देता था। एक बार विष्णु प्रसाद की ड्यूटी उसी ट्रेन में लगी थी। वह ट्रेन लेकर चल दिए। एक घंटे ट्रेन को चलाते हो गए कि अचानक उन्होंने ब्रेक मारना शुरू किया और आधा किलोमीटर पर जाकर ट्रेन रुक जाती है। ट्रेन के ट्रैक पर कुछ गायें बैठी थीं। उस समय ट्रेन रोकने की अनुमति नहीं थी और उन्होंने रोक दिया था। अंग्रेजों ने हंगामा मचा दिया। तो विष्णु प्रसाद कहते हैं, सर, यह कन्हैया की गैया हैं, मैं इन्हें मार नहीं सकता हूं। वह जाकर गायों को वहां से हाँकते हैं और फिर वह ट्रेन स्टार्ट करके आगे जाते हैं। गंतव्य स्टेशन पर पहुंचने पर विष्णु प्रसाद को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। उन पर मुकदमा चला और उन पर राजद्रोह का अभियोग लगाया गया। उस अभियोग में उन्हें मृत्यु दंड देते हैं और उन्हें फांसी पर लटका देने का आदेश देते हैं। इन सभी प्रक्रियाओं के मध्य विष्णु प्रसाद के चेहरे पर शिकन तक नहीं उभरा था। वह एक ही बात कहते थे, मैंने तो कन्हैया की गायों को बचाया और कुछ नहीं किया। अब कन्हैया की जो इच्छा होगी वो करेंगे। वह कृष्ण के जप में मस्त रहते थे। अंग्रेजों को इस बात से भी बहुत चिढ़ हुआ था कि विष्णु प्रसाद ने एक बार भी माफी नहीं मांगा, इसलिए भी उन्हें सजा दी गई थी। एक बार जज साहब ने कहा कि तुम गिल्टी फील करो और माफी मांग लो तो तुम्हें फांसी नहीं दी जाएगी। विष्णु प्रसाद कहते हैं, मैंने तो कोई गलत कार्य नहीं किया तो माफी क्यों मांगूं? उनके इस बात से चिढ़कर उन्हें शीघ्र फांसी देने का ऐलान किया गया। दूसरे दिन सुबह सुबह उन्हें फांसी के फंदे पर ले जाकर उनके गले में फंदा डालकर झुला देते हैं, पर उन्हें कुछ नहीं होता। वह कृष्ण मंत्र का जाप जोर जोर से कर रहे थे। उन्हें कई बार फांसी पर चढ़ाया जाता है, पर पता नहीं क्यों हर बार फंदा कसता ही नहीं था। वह अपनी जगह पर ही अड़ा रहता है।
तो उन्हें फांसी स्थल से बाहर ले जाते हैं। वहां का जेलर उनसे पूछता है, तुम्हें फांसी का फंदा क्यों नहीं कस रहा है? विष्णु प्रसाद कहते हैं, हर बार कन्हैया के गायों का सींग बीच में आ जाता है, वही आकर फंदे को रोक लेती थी और दो सींग नीचे से मेरे पैरों को पकड़ लेती थी। जो भी है मेरे कन्हैया की कृपा है, वो सब कन्हैया की गायें हैं। जय हो, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। अंततः वहां के अधिकारी कई बार प्रयास करते हैं पर विष्णु प्रसाद का कुछ बिगाड़ नहीं पाते हैं और अंत में थक हार कर उन्हें बरी करते हैं, क्योंकि उन्हें कम से कम दस बार सूली पर चढ़ा चुके थे। और विष्णु प्रसाद अपने कन्हैया को याद करते हुए बेफिक्र हो कृष्ण पाठ करते रहते थे। जब बड़े अधिकारियों को इस बात का पता चला तो उनसे माफी मांगकर पुनः नौकरी ज्वाइन करने को कहा तो विष्णु प्रसाद ने इनकार कर दिया और कहा, अब तो मैं और मेरे कन्हैया हैं और उनके सिवा कुछ नहीं है। बोलिए श्री राधे कृष्ण की जय।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।